Hello dear students, welcome to ATP. और बच्चों क्या हालचाल हैं? तो बच्चों जैसा कि हमने अपना लास्ट चैप्टर स्टार्ट कर दिया था Plant Growth and Development, और लास्ट लेक्चर में हम डेवलपमेंट के बारे में भी पढ़ चुके थे कि आखिर डेवलपमेंट और ग्रोथ में क्या डिफरेंस होता है। और बच्चों उसी के साथ में हमने पढ़ लिया था कि किस तरीके से हार्मोन्स जो होते हैं या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जो होते हैं वो प्लांट की ग्रोथ को अफेक्ट करते हैं, और उनमें से कौन-कौन से ग्रोथ प्रमोटर हैं और कौन से ग्रोथ, अ, इनहिबिटर हैं। ठीक है बच्चों, तो आज हम एक एक करके डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बच्चों auxin के बारे में पढ़ना। तो बच्चों auxin hormone, auxin जो है वो one of the best known hormone होता है, और ये auxin जो है वो ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन की कैटेगरी में आता है। auxin जो है बच्चों, ये auxin प्लांट की ग्रोथ पे बहुत सारे इफेक्ट शो करता है और बहुत सारी चीज़ें जो है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जो हैं उनको रेगुलेट करता है। तो बच्चों सबसे पहले auxin को डिस्कवर किसने किया था? auxin की डिस्कवरी का क्रेडिट तो हम एफ डब्ल्यू वेंट को ही देते हैं बच्चों, लेकिन उससे पहले भी, अ, बहुत सारे साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था auxin को डिस्कवर करने के लिए। तो बच्चों इसमें हम सबसे पहले एक्सपेरिमेंट देखते हैं Charles Darwin and Francis Darwin का। तो सबसे पहले चार्ल्स डार्विन और फ्रांसिस डार्विन ने एक्सपेरिमेंट किया था। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कैनरी ग्रास जो होता है उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। कैनरी ग्रास जो है बच्चों उसको हम, अ, फेलेरेस कैनेरियंसिस भी बोलते हैं, और इसके ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। और वो एक्सपेरिमेंट कैसा था बच्चों कि इन्होंने कोलियोप्टाइल टिप लिया, उसको कट और उसको एलिमिनेट किया, यूनिडायरेक्शनल लाइट से एलिमिनेट किया, यूनिलैटरल लाइट दिया इसको, और देखा कि बेंडिंग होती है उसकी लाइट के डायरेक्शन में। और यदि उन्होंने उसको कवर कर दिया किससे, मेटल फॉइल से, या फिर उन्होंने क्या किया उसको कट कर दिया, टिप को कट कर दिया कोलियोप्टाइल टिप को, तो उन्होंने देखा कि, अ, जो बेंडिंग है वो प्रोसेस स्टॉप हो जाती है। तो इससे कंक्लूजन सिर्फ इतना निकल पाया था कि जो, अ, टिप होता है, कोलियोप्टाइल टिप होता है, वो लाइट की तरफ बेंड होता है, फोटोट्रॉपिक मूवमेंट, अ, शो करता है, बट एग्जैक्टली क्या रीज़न था और किस तरीके से मैकेनिज्म होती है उसको, अ, चार्ल्स डार्विन और फ्रांसिस डार्विन जो है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे बच्चों। तो फिर आखिर, अ, एक बार हम ये एक्सपेरिमेंट देखते हैं, अ, विद डायग्राम कि क्या इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। तो बच्चों कुछ इस टाइप का एक्सपेरिमेंट था डार्विन का। उन्होंने क्या किया, कोलियोप्टाइल टिप को यूनिलैटरल लाइट दिया और लाइट देने के बाद उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि कोलियोप्टाइल टिप जो है उसकी बेंडिंग हो गई किस डायरेक्शन में, लाइट की डायरेक्शन में। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने यदि इसकी कोलियोप्टाइल टिप को कट कर दिया और फिर यूनिलैटरल लाइट दिया तो अब की बार क्या हुआ, बेंडिंग नहीं हुई, तो कर्वेचर नहीं आया। तो इस एक्सपेरिमेंट से बच्चों क्या प्रूफ हो रहा है, सिर्फ इतना प्रूव हो रहा है कि जो कोलियोप्टाइल टिप होता है वो लाइट के रेस्पॉन्स में बेंड करता है या फोटोट्रॉपिक मूवमेंट को शो करता है। ठीक है बच्चों, और इसके बाद और भी बहुत सारे साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किए थे, हम देखते हैं कि करके।
तो बच्चों बॉयसन जेंसन जो है इन्होंने भी एक्सपेरिमेंट किया था। इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए अवीना सटाइवा जो है उसका कोलियोप्टाइल टिप लिया था, ओट का कोलियोप्टाइल टिप लिया था। और इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, उन्होंने जो कोलियोप्टाइल टिप है उसको कट किया, कट करने के बाद वापस प्लेस किया तो बेंडिंग होती है। उसके बीच में यदि उन्होंने जिलेटिन ब्लॉक यूज़ किया तो भी बेंडिंग होती है। तो कुछ ऐसा कंक्लूजन निकल रहा था कि ज़रूर से टिप पे कुछ केमिकल बन रहा है जो डिफ्यूज़ हो जाता है किसके थ्रू, इवन जिलेटिन के थ्रू, और वो बेंडिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। उसके अलावा उन्होंने माइका प्लेट भी यूज़ किया था। बच्चों हम देखते हैं इसको भी विद डायग्राम। तो बच्चों जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अवीना सटाइवा की कोलियोप्टाइल टिप जो है उसको उन्होंने ब्लेड से कट किया इस तरीके से स्टंप। यदि हम इस स्टंप को डायरेक्टली यूनिलैटरल लाइट प्रोवाइड करेंगे तो ये बेंडिंग शो नहीं करेगा। बट उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस टिप को वापस से रिप्लेस किया और इन्होंने रख दिया इसको फिर से किसके ऊपर, ये स्टंप के ऊपर। टिप को स्टंप के ऊपर रखा, यूनिलैटरल लाइट प्रोवाइड किया तो क्या बेंडिंग होगी कि नहीं बच्चों? यस, बेंडिंग हो गई। क्या कंक्लूजन निकला कि जब हमने स्टंप को इसके ऊपर रखा, मीन ज़रूर से कुछ केमिकल था जो यहाँ से बन के नीचे की तरफ आ रहा है और इसकी बेंडिंग के लिए, कर्वेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में इन्होंने क्या किया बच्चों, इन्होंने ये जो कट टिप है इसके बीच में यहाँ पर रख दिया जेल। कौन सा जेल था वो? आ, अगार अगार जो है, जिलेटिन या अगार अगार जो है उसको इन्होंने रखा यहाँ पर। और रखने के बाद में क्या देखा, रखने के बाद भी यहाँ पर बेंडिंग जो है वो होती है। इसका मतलब वो केमिकल सब्सटेंस जो है वो यहाँ से डिफ्यूज़ होकर के नीचे पहुँचा और कर्वेचर आ गया। तो एक्सपेरिमेंट से ये चीज़ प्रूफ हो रही थी कि कोई केमिकल है जो टिप में बन रहा है और नीचे की तरफ आ रहा है और वही रेस्पॉन्सिबल है फोटोट्रॉपिक मोमेंट के लिए, कर्वेचर के लिए। बच्चों एक और एक्सपेरिमेंट किया इन्होंने। इन्होंने क्या किया, माइका का जो प्लेट था उस प्लेट को इन्होंने इंसर्ट कर दिया और इंसर्ट करने के बाद यूनिडायरेक्शनल लाइट दिया। तो क्या होगा बच्चों, इन्होंने देखा कि जिस तरफ माइका प्लेट इंसर्ट किया उस तरफ से लाइट देने पर इसकी बेंडिंग जो है वो होगी कि नहीं होगी। तो बच्चों इस एक्सपेरिमेंट में ये डिपेंड कर रहा था कि माइका प्लेट जो है वो कहाँ पर इंसर्ट किया गया। जिस डायरेक्शन में माइका प्लेट जो है वो इंसर्ट किया उसी डायरेक्शन से लाइट यदि इन्होंने दिया तब इन्होंने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर बेंडिंग होती है, यानी कि यहाँ पर आफ्टर सम टाइम बेंडिंग और कर्वेचर अकर्स। लेकिन यदि यही माइका प्लेट जो है उसको अपोजिट डायरेक्शन में इंसर्ट किया जाए और इस तरीके से यूनिलैटरल लाइट जो है वो प्रोवाइड किया, यानी अब की बार इन्होंने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, अब की बार इन्होंने एक्सपेरिमेंट में लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में माइका प्लेट जो है उसको इंसर्ट किया है। तो इस केस में इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया बच्चों, इस केस में कर्वेचर नहीं आया, बेंडिंग नहीं हुई, नो कर्वेचर।
तो बच्चों इस एक्सपेरिमेंट से क्या प्रूव हो रहा था? इस एक्सपेरिमेंट से प्रूव हो रहा था कि ज़रूर से जो बेंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल सब्सटेंस है वो नीचे की तरफ जा रहा है, किस तरफ? लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में वो डिफ्यूज़ हो रहा है और उसकी वजह से बेंडिंग होती है। ठीक है बच्चों, तो ये एक्सपेरिमेंट जो है वो बॉयसन जेंसन ने किया था, जिससे कुछ ऐसा पता पड़ रहा था कि लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में केमिकल जो है उसका ट्रांसपोर्टेशन रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए, बेंडिंग के लिए। फिर बच्चों इसके बाद में और भी एक्सपेरिमेंट्स ने, और भी साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किए थे। जैसे हम देखते हैं पाल का एक्सपेरिमेंट। पाल ने क्या किया, पाल ने जो अवीना सटाइवा है, अवीना कर्वेचर जो कोलेप्टाइल है उसके ऊपर इन्होंने टेस्ट किया था। अवीना सटाइवा जो है उसको इसके टिप को कट कर दिया ब्लेड से, और कट करने के बाद इन्होंने क्या किया, इसेंट्रिकली प्लेस किया। इसेंट्रली प्लेस करने के बाद इन्होंने क्या किया, इसको डार्क में रखा। इसको इन्होंने यूनिलेटरल लाइट प्रोवाइड नहीं की है, बल्कि क्या कहाँ पे रखा है, इसको डार्क में रखा। और डार्क में रखने पर इनका ऑब्जर्वेशन क्या था कि इन्होंने देखा कि फिर भी बेंडिंग हो गई। यानी बेंडिंग होना क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे कि ज़रूर से जिस पार्ट पे ये कोलेप्टाइल टिप था यहाँ से कोई केमिकल बन के ट्रांसलोकेट हुआ नीचे की तरफ, इस वाले पार्ट में ग्रोथ ज़्यादा हुई, अपोजिट डायरेक्शन में ग्रोथ कम हुई, और इवन डार्क में भी वो क्या हो जाता है, बेंडिंग शो करता है। तो ये बात क्लियर हो गई थी कि ये जो कर्वेचर आ रहा है इस कर्वेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल क्या है, रेस्पॉन्सिबल है unequal distribution of that chemical. और बच्चों मैंने जैसा कि अभी बताया कि ऑक्सीजन की डिस्कवरी जो है उसका क्रेडिट तो हम किसको देते हैं, एफ डब्ल्यू वेंट को ही देते हैं। इन्होंने सबने एक्सपेरिमेंट किया, पता लगाया कि वो केमिकल किस तरीके से इन्फ्लुएंस कर रहा है प्लांट को, लाइट का क्या रोल है, और इवन लाइट के एब्सेंस में भी कैसे उस हार्मोन का uh, या उस केमिकल का जो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है वो अफेक्ट कर रहा है ग्रोथ को। और इन सब के बाद में एफ डब्ल्यू वेंट जो है उन्होंने प्रॉपरली डिस्कवर किया किसको, auxin hormone को। तो हम देखते हैं आगे एफ डब्ल्यू वेंट का एक्सपेरिमेंट। तो बच्चों एफ डब्ल्यू वेंट ने सबसे पहले कोलिप्टाइल अवीना सटाइवा के ऊपर ही एक्सपेरिमेंट किया था इन्होंने, और उसकी यानी और जो है उसके टिप से आइसोलेट किया, कोलिप्टाइल टिप से आइसोलेट किया और इसको नाम दिया था क्या, ऑक्सिन। तो इस तरीके से ऑक्सिन जो है उसकी डिस्कवरी हुई थी बच्चों। और इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में सबसे पहले ऐसे बहुत सारे टिप जो थे अवीना कोलिप्टाइल के, उन टिप्स को कट करके किसके ऊपर रख दिया, अगार ब्लॉक के ऊपर रख दिया। अगार ब्लॉक पर जब इन टिप्स को रखा तो इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से ऑक्सीजन जो है वो जो कि टिप में बन रहा था वो एंटर हो गया किसके अंदर, अगार ब्लॉक में। यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर सारा ऑक्सीजन आ गया। अब उन्होंने ये चीज़ प्रूव कर दिया कि वो जो सब्सटेंस है वो टिप में बन रहा है और वो डिफ्यूज़ होकर के कहाँ पर आ गया, अगार ब्लॉक में आ गया। अब इन्होंने जो स्टंप था उसके ऊपर क्या किया, उसके ऊपर सिर्फ उस अगार ब्लॉक को ही प्लेस किया। इन्होंने इसके ऊपर जब अगार ब्लॉक को रखा और यूनिडायरेक्शनल लाइट दिया तो फिर क्या हुआ, कर्वेचर आ गया। प्रूफ क्या हुआ कि टिप के ऊपर केमिकल बनता है, डिफ्यूजिबल सब्सटेंस से डिफ्यूज होकर अगार में आ जाता है और वही यूनिलेटरल लाइट देने पे कर्वेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। फिर उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या किया, इस अगार को रखा कहाँ पर, इसेंट्रिकली प्लेस किया। इसेंट्रिकली प्लेस किया तो इन्होंने देखा क्या कि इसेंट्रिकली प्लेस करने पर एक साइड में अगार जो है उसका अमाउंट ज़्यादा रहेगा और दूसरी साइड में कम रहेगा। डार्क में रखने के बावजूद भी वो कर्वेचर जो है वो शो करता है। तो बच्चों इस तरीके से एक्सपेरिमेंट करके उन्होंने प्रूव किया कि ये जो अगार का क्वांटिटेटिव डिस्ट्रीब्यूशन है और उसका जो कंसंट्रेशन में डिफरेंस है वही रेस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, वही रेस्पॉन्सिबल होता है कर्वेचर के लिए। ठीक है बच्चों, तो फिर conclusion, growth is directly proportional to the concentration of auxin in agar block in limit and transport of auxin is polar and basipetal tip से बनके नीचे की तरफ ये आ रहा है। और बच्चों लेटर ऑन और भी एक्सपेरिमेंट्स हुए जिसके थ्रू क्लियरली प्रूव हुआ कि क्या, क्या कॉन्सेंट्रेशन रहती है और लाइट का एक्चुअल में इस क्वांटिटेटिव डिफरेंस में क्या रोल है। तो बच्चों मैं आपको बताता हूँ कि वो कैसे साइंटिस्ट लोगों ने प्रूव किया। तो बच्चों ये एक्सपेरिमेंट बाद में हुआ था जिससे प्रूव किया गया था कि आखिर लाइट की वजह से, क्योंकि पहले के कुछ साइंटिस्ट मान रहे थे कि ये जो कॉन्सेंट्रेशन में डिफरेंस है, जैसे कि आपने पिछले वाले डायग्राम में भी देखा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्सेंट्रेशन 57%, 27% और जो डिफरेंस था अराउंड 16% का, तो साइंटिस्ट मान रहे थे कि ये फोटो ऑक्सीडेशन की वजह से लाइट की डायरेक्शन में ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाती है। लेकिन बच्चों अब ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव हो चुका है कि ऐसा नहीं होता है, जो ऑक्सीजन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइवन होता है लाइट की वजह से। किस तरीके से देखते हैं हम कि जैसे पहले एक्सपेरिमेंट देख रहे हैं कि हम डार्क में डार्क में यदि आ, जो कोलेप्टाइल टिप है उसको अगार ब्लॉक के ऊपर रखा, ये अगार ब्लॉक जो इसको हमने पार्ट्स में डिवाइड नहीं किया है, तो हम क्या देख रहे हैं कि दो टोटल अगार ब्लॉक के अंदर अराउंड 25.8 ppm जो है वो कॉन्सेंट्रेशन आ रही है किसकी, ऑक्सीजन की। यदि हम यूनिलैटरल लाइट देते हैं तो भी बच्चों यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ऑलमोस्ट सेम रहता है, यानी कि लाइट की प्रेजेंस में, यूनिलैटरल लाइट की प्रेजेंस में ऑक्सीजन का डिस्ट्रक्शन नहीं होता है। ठीक है बच्चों, और जब इसी को अगार को डिवाइड करके चेक किया गया कि आखिर क्या कितना कॉन्सेंट्रेशन रहता है, तो क्या ऑब्जर्वेशन रहा यहाँ पर कि यदि हमने दोनों हाफ में चेक किया, ये सेम जो आ, आ, जो कोलेप्टाइल टिप है इससे जितना भी ऑक्सीजन आया उसको हमने दो डिफरेंट पार्ट्स में, बिल्कुल हाफ पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, तो देखते हैं हम कि एक साइड में 11.5 और दूसरे साइड में 11.2, यानी कि यूनिलैटरल लाइट नहीं दिया है हमने, तो इस केस में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन दोनों ही हाफ में इक्वल आ रहा है, यानी इसमें कोई रीडिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ है। अब यदि हम यूनिलैटरल लाइट दे रहे हैं, अब नेक्स्ट केस में यदि यूनिलैटरल लाइट दे रहे हैं और उसके बाद भी हमने देखा कि आखिर दोनों हाफ जो हैं, अ, अगार के उसमें क्या कॉन्सेंट्रेशन रहता है, तो ओवरऑल कॉन्सेंट्रेशन तो नियरली इक्वल है, लेकिन लाइट वाली साइड में आप देख पा रहे हैं auxin का कॉन्सेंट्रेशन है लो और नॉन इल्यूमिनेटेड साइड में यानी शेडेड पार्ट के अंदर, डार्क पार्ट के अंदर जो लाइट है, अ, auxin है उसका कॉन्सेंट्रेशन है 15.4। तो बच्चों एक्चुअल में हुआ क्या, एक्चुअल में लाइट की वजह से यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन होते हैं जो क्या करते हैं, auxin का ट्रांसपोर्ट करवा देते हैं किस साइड में, एलिमिनेटेड साइड से नॉन एलिमिनेटेड साइड की तरफ। और यही रीज़न होता है कि शेडेड पार्ट में auxin का कॉन्सेंट्रेशन क्या आ जाता है, ज़्यादा आ जाता है। समझ गए बच्चों? तो बच्चों auxin जो है वो टिप के अंदर बनता है, लाइट की वजह से उसका, अ, डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है या ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है शेडेड पार्ट की तरफ। शेडेड पार्ट में auxin का कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा ज़्यादा, एलिमिनेटेड पार्ट में हो जाएगा कम, और इसकी वजह से ये वाला पार्ट जो होगा इसकी ग्रोथ जो होगी वो क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी, और जो एलिमिनेटेड पार्ट है उसकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाएगी, क्योंकि हम, हमको पता है कि प्लांट की ग्रोथ जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है auxin के कॉन्सेंट्रेशन के। तो यहाँ पर ग्रोथ ज़्यादा और इस तरफ ग्रोथ कम, अल्टीमेटली क्या होगा, ये लाइट की तरफ कर्वेचर जो है वो शो कर देगा। ठीक है बच्चों, तो ये सारी बातें थी किसके रिलेटेड, auxin की डिस्कवरी के रिलेटेड कि आ-, आखिर auxin कैसे डिस्कवर हुआ। और एफ डब्ल्यू वेंट ने क्लियर कर दिया था कि जो auxin की कॉन्सेंट्रेशन है, क्वांटिटेटिव डिफरेंस है, उसकी वजह से ही ये लाइट की तरफ, अ, मूवमेंट करता है या कर्वेचर शो करता है। ठीक है बच्चों, तो अब बच्चों देखते हैं कि auxin के डिफरेंट टाइप्स जो डिस्कवर हुए थे कि कोगल, हेगन, स्मिथ और, अ, एक्सेलबेन ने, इन्होंने डिस्कवर किया था auxin को। तो सबसे पहले, अ, जो आइसोलेटेड auxin था auxin ए, auxin ए जो है वो ह्यूमन यूरिन से डिस्कवर हुआ था और इसको ऑक्जेनोट्रायोलिक एसिड भी बोलते हैं। ऐसे बच्चों auxin B, auxin B was isolated from corn endosperm, corn germ oil जो है उससे डिस्कवर किया था और इसको ऑक्जेनोलोनिक एसिड जो है वो नाम रखा गया था। और हेट्रोऑक्सिन जो है ये आइसोलेट हुआ था फिर से ह्यूमन यूरिन से और यही इंडोल थ्री एसिटिक एसिड होता है। ठीक है बच्चों, तो auxin के रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन कि auxin का प्रीकर्सर, हालांकि हम ये बात पहले पढ़ चुके हैं, auxin का प्रीकर्सर क्या होता है, ट्रिप्टोफैन होता है, और जिंक जो है वो इसेंशियल है किसके लिए, फॉर बायोसिंथेसिस ऑफ auxin. तो auxin का प्रीकर्सर ट्रिप्टोफैन होगा। बायोसिंथेसिस कहाँ पे होता है, मेनली जो अपेक्स होते हैं, शूट एंड रूट अपेक्स, और इसके अंदर भी मेनली कहाँ पर, मेनली at shoot apex. और जो बच्चों कॉन्सेंट्रेशन है दोनों जगहों पे उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है कि यदि हम बात करें कि रूट के अंदर point zero zero one P P M होता है तो शूट में around hundred, ten to twenty five P P M के आसपास में कॉन्सेंट्रेशन होती है। तो auxin जो है उसका कॉन्सेंट्रेशन शूट में बहुत ज़्यादा होता है, मेनली शूट अपेक्स में बनता है और उसके बाद इसका ट्रांसपोर्टेशन होता है नीचे की तरफ, यानी transportation is always polar and basipetal. Parenchyma cell के थ्रू होता है बच्चों। और आ, ये जो है वो एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन भी शो करता है, एच प्लस के थ्रू सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट भी होता है इसमें। एंड स्ट्रक्चर जो है इंडोल एसिटिक एसिड जो होता है उसका स्ट्रक्चर जो है वो बच्चों कुछ इस टाइप का होगा। ठीक है बच्चों, तो ये हमने कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन देखी कि आखिर प्रीकर्सर क्या होता है, बायोसिंथेसिस कहाँ पर होता है और ट्रांसपोर्टेशन जो है वो पोलर होता है, स्ट्रक्चरली इंडोल थ्री एसिटिक एसिड ऐसा होता है। तो बच्चों अब हम देखते हैं कि auxin जो है वो कौन-कौन से टाइप का होता है। auxin नेचुरल भी हो सकते हैं, natural auxin and synthetic auxin. बच्चों नेचुरल auxin जो है उसके नाम आप ध्यान रखेंगे। एक तो हमारा best natural non natural auxin जो है वो है indole three acetic acid, best non natural auxin, और इसके अलावा इंडोल ब्यूटेरिक एसिड जो है वो भी नेचुरल auxin होता है। ठीक है बच्चों, और सिंथेटिक की यदि हम बात करें तो सिंथेटिक auxin जो होगा वो कौन-कौन सा होगा, naphthalene acetic acid, phenoxy acetic acid और उसके अलावा two four D, two four five T, यानी कि two four dichlorophenoxy acetic acid जिसको हम टू फोर डी बोलते हैं, और two four five T trichlorophenoxy acetic acid और naphthalene acetamide, N A M, naphthalene acetamide. तो बच्चों ये जो है वो केमिकल ऑक्सिन्स होते हैं, कुछ natural indole acetic acid, indole butyric acid, और सिंथेटिक में आप ध्यान रखेंगे at least naphthalene acetic acid, two four D and two four five T, ये सिंथेटिक auxin होते हैं। तो बच्चों अब देखते हैं हम फंक्शंस ऑफ auxin. Auxin के प्लांट के अंदर क्या-क्या फंक्शंस हैं। सबसे पहले बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं हम सेल एनलार्जमेंट। जो auxin होता है वो सेल का एनलार्जमेंट का काम करता है और इवन सेल डिवीजन जो है उसको भी प्रमोट करता है। Cell enlargement and cell division को प्रमोट करता है कौन, auxin. प्रिवेंशन ऑफ लॉजिंग, जो प्लांट के अंदर नो, लोअर इंटरनोड्स जो होते हैं uh, उनको क्या करता है, ये स्ट्रॉन्ग करवाएगा ताकि प्लांट जो है इजीली ब्रेक ना हो, लॉजिंग जो है उसको प्रिवेंट करेगा। तो बच्चों यहाँ पे नेफ्थलीन एसिटामाइड जो होता है वो आ, उनको टूटने से, बेंड होने से बचाता है। और बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन auxin का है अपाइकल डोमिनेंस। अपाइकल डोमिनेंस क्या होता है बच्चों कि हमको पता है कि auxin मेनली कहाँ पे बन रहा है, शूट टिप के ऊपर बन रहा है, और शूट टिप में बनने के बाद में ये क्या करता है, ये नीचे की तरफ ट्रांसपोर्ट होता है।
अब auxin की वजह से शूट की ग्रोथ तो प्रमोट होती है, यानी इसकी ग्रोथ को तो ये प्रमोट करेगा, बट जो लेटरल बड वगैरह होंगे इनके डेवलपमेंट को या न्यू ब्रांच फॉर्मेशन को इनहिबिट करता है। तो इसीलिए बच्चों अपाइकल डोमिनेंस का मतलब क्या हुआ, प्लांट की लेंथ जो है वो तो ज़्यादा बढ़ेगी, शूट जो है वो इलोंगेट तो बहुत होगा, लेकिन न्यू ब्रांचेज जो हैं उनका फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है बच्चों, यदि हम प्रूनिंग करते हैं तो प्रूनिंग वाली प्रोसेस क्या होती है, रिमूवल ऑफ शूट टिप। यदि कोई प्लांट है उसके अंदर यदि हमने शूट टिप को कट कर दिया तो auxin का फॉर्मेशन रुक जाएगा और auxin कम बनेगा तो अपाइकल डोमिनेंस वाली जो प्रॉपर्टी है वो लॉस्ट हो जाएगी और न्यू लेटरल ब्रांचिंग जो है वो ज़्यादा बनने लग जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, it results in dense growth of hedges. जो हेजेस होते हैं वो बहुत डेंस होते हैं। उसका रीज़न क्या होता है, कई बार हम अपने गार्डन्स में भी देखते हैं कि जो गार्डनर होता है वो प्लांट की टिप्स को कट करता है बार बार, तो उसकी वजह से क्या होता है, auxin का अमाउंट कम हो जाता है और auxin का अमाउंट कम होने पे अपाइकल डोमिनेंस जो है वो सप्रेस हो जाएगा और अपाइकल डोमिनेंस यदि सप्रेस हो गया बच्चों तो फिर क्या होगा, जो उसके लेटरल बड्स हैं वो लेटरल बड ग्रो करना स्टार्ट कर देंगे, न्यू ब्रांचिंग्स बन जाएंगी और क्या हो जाएगा, और वो हेजी डेंस टाइप का प्लांट बन जाएगा। ठीक है बच्चों, और बच्चों मैं आपको यहाँ पर एक बात बता देता हूँ कि ये auxin और साइटोकाइनिन का इफेक्ट जो है वो एक दूसरे का अपोजिट होता है। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं कि टिप auxin जो है वो क्या कर रहा है, वो अपाइकल डोमिनेंस को कम कर रहा है, लेटरल ब्रांच फॉर्मेशन को इंड्यूस कर रहा है। बिल्कुल ऐसे ही सॉरी auxin जो है वो अपाइकल पार्ट की ग्रोथ को बढ़ा रहा है, लेटरल ब्रांच बनने को इनहिबिट कर रहा है। तो साइटोकाइनिन इसके अपोजिट काम करेगा। साइटोकाइनिन क्या करेगा, अपाइकल ग्रोथ को तो कम करेगा और लेटरल ब्रांच फॉर्मेशन को बढ़ा देगा। तो आप ध्यान रखेंगे कि शूट के अंदर auxin और साइटोकाइनिन जो है उनका अपाइकल डोमिनेंस के रिलेटेड फंक्शन जो है वो बिल्कुल अपोजिट होता है। ठीक है बच्चों, इसके अलावा ये फोटोट्रॉपिज्म और जियोट्रॉपिज्म के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। और बच्चों इसको हम रूटिंग हार्मोन भी बोलते हैं। auxin जो है उसको हम रूटिंग हार्मोन बोलते हैं। क्यों रूटिंग हार्मोन बोलते हैं? क्योंकि ये रूट फॉर्मेशन को प्रमोट करता है। जैसे हम यदि बात करें कि कोई कटिंग है तो नॉर्मली जब कटिंग, जैसे रोज़ कटिंग है तो रोज़ कटिंग को जब उगाया जाता है तो क्या करते हैं हम, हम इसके लोअर एंड को वीक auxin में डुबो के रख देते हैं। यानी हमने इसको डिप कर दिया किसके अंदर, auxin सॉल्यूशन के अंदर, auxin IBA और NaIBA के अंदर हमने इसको रखा। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, इसकी वजह से बहुत जल्दी से इसमें एडवेंटिशियस रूट जो है उसका फॉर्मेशन हो जाता है। इसीलिए हम इसको क्या बोल देते हैं, rooting hormone. It promotes initiation of root in stem cutting and in callus. बच्चों कैलस में भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। जैसे बच्चों कैलस में क्या होता है, callus is what, group of undifferentiated cell. यदि हम किसी कैलस को रखते हैं किसके अंदर, auxin और साइटोकाइनिन वाले सॉल्यूशन में, तो तीन अलग अलग कंडीशन बन सकती है। जैसे जैसे यदि हम auxin और साइटोकाइनिन दोनों का रेशियो इक्वल रखें, यानी दोनों बराबर हैं, तो उस टाइम पे सेल डिवाइड होती रहेगी, डिफरेंशिएट नहीं होगी, यानी क्या होगा, कैलस जो है वो डिवाइड करता रहेगा, ना रूट ना शूट, कुछ नहीं बनेगा। लेकिन यदि हम इसको एक ऐसे सॉल्यूशन में रखें जहाँ पर auxin की कॉन्सेंट्रेशन यदि हम ज़्यादा कर दें, यानी कि रेशियो जो है वो मोर देन वन है, तो auxin क्या कर देता है, auxin जो है वो प्रमोट करेगा किसको, रूट डिफरेंशिएशन को। तो बच्चों ध्यान रखेंगे कि auxin जो होता है वो रूट के डिफरेंशिएशन को इंड्यूस करता है। बिल्कुल इसका अपोजिट, यदि हमने auxin और साइटोकाइनिन इसका रेशियो लेस देन वन कर दिया, इसका मतलब साइटोकाइनिन ज़्यादा है auxin कम है, तो उस केस में बच्चों शूट का डिफरेंशिएशन होता है। और ये कंसेप्ट जो है, ये कंसेप्ट बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है किसके अंदर, टिश्यू कल्चर के अंदर। जब हमको प्लांटलेट माइक्रो प्रोपेगेशन करना है, टिश्यू बनाना है, प्लांट बनाना है टिश्यू से, तो उस टाइम पे auxin और साइटोकाइनिन के रेशियो को एडजस्ट करके हम प्लांट के अंदर डिफरेंट पार्ट जो है रूट और शूट जो है उसके डिफरेंशिएशन को कंट्रोल करते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जिसके थ्रू हम auxin और साइटोकाइनिन दोनों की स्टडी कर पा रहे हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके अलावा देखिए delay abscission of leaf by preventing formation of abscission layer. बच्चों ये जो यंग लीफ होते हैं उनके अंदर एब्सिशन को प्रमोट करता है, एब्सिशन को प्रिवेंट करता है, किसके अंदर, यंग लीफ या यंग फ्रूट जो होगा उसके अंदर। बट यदि ओल्डर होगा, ओल्डर लीफ फ्रूट होंगे तो उसमें क्या करेगा, उसमें ये एब्सिशन को प्रमोट कर देता है। ठीक है बच्चों, इसके अलावा नेक्स्ट फंक्शन ये पार्थेनोकार्पी जो है उसको इंड्यूस करेगा और सीडलेस टोमेटो वगैरह फ्रूट वगैरह बनाने में हेल्प करता है। इसके अलावा बच्चों ये फेमिनिज्म को इंड्यूस करता है, मतलब नंबर ऑफ फीमेल फ्लावर जो होगा उसको ये बढ़ा देगा और फीमेलनेस जो है उसको इंड्यूस करता है। एग्जाम्पल कैनाबिस हो सकता है बच्चों। इसके बाद में सीजनल एक्टिविटी में कैम्बियम जो है उसकी एक्टिविटी को auxin प्रमोट करता है और auxin जो है वो प्रमोट करता है सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फॉर्मेशन को और उसके डिफरेंशिएशन को। ठीक है बच्चों, उसके बाद में हीलिंग वाली साइट, यदि इंजर्ड साइट है तो वहाँ पे हीलिंग जो है उसको भी प्रमोट करेगा। Auxin जो होता है induce negative potential in cell membrane, cell membrane के अंदर नेगेटिव पोटेंशियल जो है उसको इंक्रीज करेगा and it promotes xylem differentiation. बच्चों जाइलम के डिफरेंशिएशन को ये प्रमोट करा है, जैसा कि अब हमने बात किया। इसके अलावा बच्चों एक और भी बात आप ध्यान रखेंगे कि अभी हम शूट के लिए तो मेनली बात करें, बट रूट में auxin का क्या इफेक्ट होता है, रूट के अंदर auxin का इफेक्ट अलग होता है कि रूट में auxin जो है वो इनहिबिट करता है किसको, रूट के एलोंगेशन को, इनहिबिट रूट एलोंगेशन।
रूट के इलोंगेशन को इनहिबिट करता है, शूट के इलोंगेशन को प्रमोट कर रहा है बट रूट के इलोंगेशन को इनहिबिट करता है। और लेटरल ब्रांच जो है, lateral branch formation in root, lateral branch formation को इंक्रीज कर देता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने देखा कि ऑक्सिन का प्लांट में क्या-क्या फंक्शन है। अब हम देखते हैं इसका एप्लीकेशन, आखिर ये क्या-क्या, किस तरीके से यूज़ होता है प्लांट के अंदर। तो बच्चों ये एप्लीकेशन ऑफ सिंथेटिक ऑक्सिन आखिर हम कैसे आ, इसको यूज़ कर रहे हैं नॉर्मली प्लांटिंग के लिए। Rooting in stem cutting, I B A, I B A, alanine and naphthalene acetic acid जो है इनको हम रूटिंग के लिए यूज़ करते हैं। पार्थेनोकार्पी जो है वो आई ए ए और आई बी ए इंड्यूस करता है बच्चों। और वीडीसाइड की फॉर्म में हम two four D and two four five T को यूज़ करते हैं बच्चों। और ये टू फोर डी और टू फोर फाइव टी जो है मेनली ब्रॉड लीफ वीड जो होते हैं, यानी लॉन के अंदर कई बार हम जब अपनी लॉन के अंदर देखते हैं कि हम ग्रासेस उगा रहे हैं, बहुत सारे डाइकॉट प्लांट जो हैं वो भी उग जा रहे हैं वहाँ पर, तो उनको किल करने के लिए टू फोर डी और टू फोर फाइव टी यूज़ करते हैं बच्चों। उसका रीज़न होता है कि जो मोनोकॉट और डाइकॉट होते हैं उनके अंदर इन केमिकल को यूटिलाइज करने का और मेटाबोलाइज करने का जो कैपेसिटी होता है वो अलग-अलग होता है। इसीलिए डाइकॉट जो होते हैं वो इसको ठीक से यूटि-, कैटलाइज नहीं कर पाते हैं या मेटाबॉलिक एक्टिविटी, एक्टिविटी में इसको डिस्ट्रॉय नहीं कर पाते हैं, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन बहुत हाई रहने की वजह से वो प्लांट डेड हो जाते हैं। ठीक है, जबकि मोनोकॉट जो है उसको यूटिलाइज कर पाते हैं और डेड नहीं होते हैं। फिर बच्चों flowering N A A two four D जो होते हैं वो लीची और पाइनएप्पल में फ्लावरिंग को इंड्यूस करेंगे और पोटैटो ट्यूबर जो है उसको स्टोरेज का में भी हेल्प करता है। प्री हार्वेस्टिंग टाइम से पहले फ्रूट जो है उसको हार्वेस्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं हम two four D in citrus plant, N A in tomato. और बच्चों फूड की क्वालिटी इंप्रूव करने में भी इसका रोल होता है। और ड्वार्फ शूट जो होते हैं उनके लिए आ, जो ऑक्सिन जो है उसको हम यूज़ करते हैं, increasing the dwarf shoot and number of fruit in apple, apple में ये यूज़ होता है। और बच्चों यूएस वियतनाम वार में ऑक्सिन जो है वो यूज़ हुआ था two four D and two four five T, और इसीलिए उसको हम एजेंट ऑरेंज जो है वो भी बोलते हैं, एजेंट ऑरेंज। ठीक है बच्चों, ये इसलिए क्योंकि ये यूएस वियतनाम वार में यूज़ हुआ था, जो फॉरेस्ट थे उनको डिफोलिएट करने के लिए यूज़ किया गया था ताकि सोल्जर्स जो हैं वो अपने आप को हाइड नहीं कर पाए और इजीली उन्हें ऑब्जर्व किया जा सके। तो इसीलिए बच्चों ध्यान रखेंगे ऑक्सीजन जो है वो एजेंट ऑरेंज भी बोलते हैं two four D and two four five T को। अब बच्चों कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के एंटी ऑक्सीजन क्या होते हैं। एंटी ऑक्सीजन जो होता है वो होता है triiodobenzoic acid and T T I B A बोलते हैं इसको, और P C I B P chlorophenoxy isobutyric acid. ठीक है, ये एंटी auxin है, auxin के अपोजिट काम करेंगे। और बायो एसे ऑफ auxin जो है ये आप एटलीस्ट नाम ध्यान रखेंगे। अवीना कर्वेचर टेस्ट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछते हैं कि auxin के बायो एसे में कौन सा टेक्निक यूज़ करते हैं, तो अवीना कर्वेचर टेस्ट यूज़ करते हैं। रूट ग्रोथ इनहिबिशन टेस्ट, जैसा कि मैंने आपको बताया कि रूट की ग्रोथ को इनहिबिट कर रहा है, लेटरल ब्रांच फॉर्मेशन को प्रमोट कर रहा है, तो हम उसको भी यूज़ करते हैं। एंड स्प्लिट पी टेस्ट जो होता है ये भी यूज़ करते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये सारे हो गए हमारे auxin के रिलेटेड कि auxin क्या होता है और किस तरीके से उसको उसके फंक्शंस है और उसको यूज़ किया जाता है। तो बच्चों अब देखते हैं हम auxin के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। तो बच्चों auxin के लिए क्वेश्चन देखिए आप, auxin आर, auxin क्या है? First isolated in agar by Pal. नहीं बच्चों, जो auxin का आइसोलेशन है वो सबसे पहले जो एफ डब्ल्यू वेंट है उन्होंने किया था। Synthesized using tryptophan as precursor. Yes बच्चों, ये हमने पढ़ा है कि अगार auxin जो होता है वो उसका प्रीकर्सर जो है वो ट्रिप्टोफैन है और जिंक की रिक्वायरमेंट होती है इसके सिंथेसिस के लिए। Found always as bound with M I. नहीं बच्चों, ये फ्री कंडीशन और बाउंड कंडीशन दोनों में मिलता है। And synthesize in shoot apices only. बच्चों ओनली गलत है, मेनली होता है लेकिन ओनली नहीं, क्योंकि रूट में भी बनता है। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, two four D and two four five T R, ये ऑक्सीजन्स हैं बच्चों, और इसका यूज़ कैसे कर रहे हैं हम? ये यूज़ होता है एज वीडीसाइड, वीडीसाइड की फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं हम। तो किसके लिए, मोनोकॉट की डाइकॉट? बच्चों ये ब्रॉड लीफ जो डाइकॉट वीड है उनको किल करता है, तो फर्स्ट रॉन्ग हो गया। Effective weedicide against broad leaf, yes बच्चों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड। तो बच्चों मुझे लगता है कि आप लोगों को auxin जो है वो बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। और अब इसके बाद में जिबरेलिन और दूसरे हार्मोन्स जो हैं वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। Bye bye.